हेल्लो और नमश्कार दोस्तों कैसे करें टेक यूड्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार पिसे स्वागे दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को टॉप टैन ऐसा एंड्रोइड एप्स बताने वाला हूं जो कि एक स्टूडेंट के लिए बहुत ही जरूरी है और वो भी उन इस्टूडेंट के लिए जो की घर बेठे अपनी ओनलाईं लर्निंग कर रहा है तो अगर आप भी जाना चाहते हैं कि वो टॉप 10 एंड्रोइड एपस कौन से हैं जिन से हम लोग जो है उनलाईं लर्निंग कर सकते हैं और ओनलाईं के लिए जयो के अंदर आने वाले हैं तो अगर आप भी चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी छोटी सी वीडियो को पूरा जरूर दिखी का तो चली दोस्तों वीडियो को शुरू करता है और जाते हैं यहां पर बात हो रही है ओनलाइन पढ़ाई करने के लिए तो हम बात कर लेते हैं आप लोगों को वीडियो कॉलिंग के तिरू जो है वो एक दूसरे से कम्मिनिकेट होना पड़ता है I mean teacher और students को communicate करना पड़ता है ताकि video calling पर अपनी पढ़ाई कर सके तो इसके लिए आप लोगों को एक application के जरौत लगती है जो कि आपकी school के app के साथ में connected होता है यह application google meet या फिर zoom या फिर webex meeting हो सकता है तो इसलिए आप लोग जो है इन तीनों में से किसी भी application को download कर लिजीगा जो कि आपकी school के app के साथ में connected हो मैं इन में से most of the time जो है application यूज़ करता हूँ वो है google meet क्योंकि यह free of cost है आप इसे कितने भी समय तक यूज़ कर सकते हैं काफी कम data पर uses होता है और साथ ही high quality भी हम लोगों के लिए देखने के लिए मिलती है और ना ही किसी तरीगे की हम लोगों को sound में को disturbance देखने के लिए मिलती है तो मैं यहाँ पर आप लोगों को recommend करूँआ कि आप लोग Google Meet को download and install कर लिजीगा जिसका download link निचे description box में मैंने दिया है तो दोस्तो पहला app तो यह हो चुका है अब हम लोग बात करते हैं second app की जो कि आप लोगों के mobile के अंदर याने की students के mobile के अंदर install होना जरूरी है guys second जो app है वो बहुत ही important है उन सभी students के लिए जो की वाकिये में deeply पढ़ाई करते है आई मीन जो कुछ भी आप लोगों ने online classes में पढ़ा है तो वो क्या होता है दोस्तों के काफी जो है fast forward system में चलता है हो सकता है कि उसी भीच आप लोग अपना raise hand नहीं कर पाए और जिसके कारण से आप लोगों के मन में जो कोई doubt रह जाए या फिर कुछ नहीं कुछ अगर ऐसा भी हो सकता है कि teacher ने क्या कहा या आप लोगों को ठीक से सुनाईना दिया गया हो या फिर उन्होंने जो method बताई है वो आप लोगों को अगर समझ में नहीं आई है तो इसलिए जो है आप लोग क्या कर सकते हैं अपनी online class की video recording कर सकते हैं जी हा दोस्तो video recording कर सकते हैं अगर आप लोग भी अपनी teachers की online class को record करना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोगों की form में X recorder जो है एक application installed होना चाहिए जो कि आपकी mobile की पूरी screen को record करेगा with internal audio यानि कि teacher जो कुछ भी बोल रहा है और जो कुछ भी दिखा रहा है वो सब कुछ जो है इस application के अंदर record होगा ताकि इसका use करके जो है आप लोग कभी भी in future उस video को revise करके देख सकें और आप अच्छे से उस पूरी method को जो है अच्छे से समझ सकें अब दोस्तो यह तो हो गया हम लोगों के लिए कि भीया हम लोगों ने on-line class ले ली on-line class को record भी कर लिया लेकिन अब अगर हम लोगों को notes को जो है वो अपने पास में arrange कर करके रखना है तो notes को arrange करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं तो notes को arrange करने के लिए दोस्तों हम लोग यहाँ पर एक application का use करेंगे जो कि आपके mobile के अंदर pre-installed होता है जिसे हम लोग केते हैं Google Drive जी हां दोस्तों Google Drive एक ऐसा application है जो कि Google की द्वारा develop किया गया था और इसके अंदर हम लोग 15GB, 15GB तक का data store कर सकते हैं इसे use करना बहुत ही आसान है इसके लिए आप लोगों को simple जो है इस application को open करना है right side में down आप लोगों को plus का icon देखने के लिए बिलेगा आप यहाँ से अपनी files को upload कर सकते हैं या फिर चाहे तो यहीं से आप new folder create कर सकते हैं और folder wise अपने data को arrange करके रख सकते हैं guys अब हम पहुँच चुके हैं fourth यानि की top 4 की fourth list पर हम लोग जो है पहुँच चुके हैं और fourth जो application रोश्तो वो बहुत ही important है जिसका नाम है Evernote जी हाँ दोस्तो Evernote एक ऐसा application है जिसके अदर आप लोग अपना test में जहें कुछ भी data save करके सकते हैं साथ ही अगर आप लोग यहाँ पर किसी image को भी जो attach करके रखना चाहें या video या recording को अगर attach करके रखना चाहें तो यहाँ पर बड़ी आसानी साब कर सकते हैं यह आपके mobile के अंदर ही offline work करेगा और अगर आप लोग इसके अंदर account create कर लेते हैं तो आप लोगों के account से जो वो synchronize हो जाएगा जिसके कारण से आप लोग इन feature में कभी भी दूसरे device के अंदर भी इस data को जो है जैक कर सकते हैं या अगर आप अपना phone change भी कर लेते हैं तो भी उस phone के अंदर इन साभी notes को जो है वो access कर पाएंगे तो मैं आप लोगों के यहाँ पर recommend करुआ कि अगर आप लोग notes को save करने के लिए application नोट रहे हैं तो आप लोग Evernote का यूज किजीगा क्योंकि यह एक evergreen application है जो कि मैं खुद भी personal यूज करता हूँ तो यह साथ दोस्ता हमारा fourth app तो अब हम लोग चलते हैं fifth app की तरफ और fifth app जो है दोस्तों वो और भी ज्यादा interesting है guys fifth app, fifth app आपके यह काम में आएगा कि आप लोगों ने online class ले ली, online notes भी create कर लिये, सब कुछ कर लिये, data को arrange भी कर लिया लेकिन बात आ गई है अब exam की, यानि कि आप लोगों को अपने assignment देना है या homework complete करना है और teacher ने का है कि भी या homework लेने के बाद में आप लोगों को उनके screenshots या photos लेना है और आप लोगों को PDF में create करके हम लोगों को भेज रहा है यहाँ पर हम लोग gallery के अंदर रखे हुए photos को भी जह हो PDF में create क्या convert कर सकते हैं अब guys हम लोग बात करते हैं 6th number के application के बारे में दोस्तो 6th number का application भी बहुत ही important है क्योंकि हम लोग online पढ़ाई कर रहे है it means learning from home तो learning from home है दोस्तों तो हो सकता है कि teacher आप लोगों को जो है application पर WhatsApp पर या email पर जो है वो PDF में जो है notes को forward करें या send करें तो अब भया जब PDF में कोई document आप लोगों के पास में आता है तो आप लोगों के mobile में जो है वो file बिलकुल भी open नहीं होती है जिसके कारण से आप लोगों को उस document के अंदर लिखावा कुछ भी element जो है देखने के लिए नहीं मिलता है तो अब इसका क्या solution है और किस तरीके सम लोग इसे जो है fix कर सकते हैं तो इसके लिए जो दोस्तों आप लोगों को WPS Office नाम से एक application प्लेस्टों से डाउनलोड करना है या फिर आप लोग चाहे तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डारेक्ट इस application को डाउनलोड कर सकते हैं यह application एक एसा application है जहाँ पर आप लोग PDF, PPT या फिर कहें कि Excel या Word की किसी भी type की file जो है document file ओपन कर सकते हैं क्योंकि यह जो है all in one application है तो यह था दोस्तों हमारा 6th app अब हम लोग चलते हैं 7th app की तरब जो की और भी ज्यादा है जो है interesting है guys मान लीजे कि teacher ना आप लोगों को एक image भजा और इस image में से जो है आप लोगों को उसमें से सिर्फ text text यानि कि words words को जो है अगर वहाँ से select करना है तो अब आप लोग क्या करेंगे कि आप लोग जो है वो दूसरे tab में open करेंगे notes को या evernote को और वहाँ पर आप लोग टाइप करने लग जाएंगे लेकिन मैं अगर आप लोगों से कहूँ कि मैं आप लोगों को एक ऐसी trick बता सकता हूँ जिसके help से जो है आप लोग इमेज के अंदर लिखे हुए text को बाहर ला सकते है आई में उन text को copy कर सकते है तो ये लगेगा न आप लोगों के लिए helpful तो दोस्तो ये जो application है जिसका न लेना है जिसे आप जो है image से text में convert करना चाहते है देर उसके बाद में आप लोगों को नीचे जो है third number पर या fourth number पर lens का icon देखने के लिएगा तो आप लोगों को हलका हलका blood देखने के लिएगा तो आप लोगों क्या करना है कि simply उन words के उपर click करना है और जहां से जहां तक I mean starting to end point आप लोगों को select करना है जिसके बाद आप लोग आप पर copy का button देख पाएंगे तो आपको simply copy करना है और अपने उस application के अंदर ला करके paste कर दिना है जहां पर भी आप जो है इस text को अपने पास save करके रखना चाहते हैं तो यह था दोस्त हमारा most important app अब हम लोग चलते है next app की तरफ दोस्तो एट जो एप है वो बहुत ही important है उन users के लिए या उन students के लिए जो की आए दिन math को solve करते रहते हैं और उनी बीच में अगर आप लोगों को किसी तरीके का कोई साथ tough या difficulty question या question देखने के लिए मिल जाता है जिसे आप लोग जो है देखकर के थोड़ इस्टॉल करना है जिसका नाम है math solver math solver microsoft के दवरा provide के जाने वाला एक ऐसा application है जो कि आप लोगों को सेंपरिक्या करना है कि अपने mobile के camera से जो है उस question का photo click करना है और आपका ही जो application है वो application directly आप लोगों के जो है answer ला करके देगा और साथ ही आप लोगों को बताएगा कि step by step हम लोग किस तरीके से इस question को solve कर सकते हैं तो है ना दोस्तों यह interesting app जिसकी help से आप लोग जो है अपने difficult से difficult math waiting के question को भी solve out कर सकते हैं तो यह था दोस्तों हमारा eighth number का जो है app अब हम लोग चलते है ninth number की app की तरब class ले रहे हैं class लेने के बाद लोग आप लोग जो है अप लिए तो homework करने के लिए आप लोग क्या करना हुआ दोस्तों कि आप लोग directly write out करके हैं जो भी आपका work है complete कर सकते हैं लेकिन अगर आप लोगों को एक manager दे जाए I mean अगर आप लोगों को homework को manage करने वाला एक planner यह एक ऐसा application दे जाए जो कि आप लोगों को बताएगा कि अग अगर आप लोग notification के रूप में homework planner को set करना चाहते हैं तो इसके लिए जो है आप लोगों को my homework planner application को download कर लेना है जो कि आप लोगों को time time पर बताएगा कि भाईया आपका इस subject का homework नहीं हुआ है आप इससे complete कर लीजिए और आप इस homework को जो है अपने teacher को forward कर दीजिएगा तो 10th number का application जो है वो बहुत ही जादा मैं पसंद करता हूँ क्योंकि इसके अंदर जो है आप लोग अपने notes को तो रख सकते हैं लेकिन वो भी flash cards के रूप में जो है flash cards के रूप में जो है आप लोग क्या देखते हैं दोस्तों कि जब आप लोग अपने notes को flash के रूप में जो है वो swipe करते हैं तो आप लोगों को जो है वो काफी interesting लगता है क्योंकि वो काफी colorful होता है साथ ही वो आप जो है आप लोगों के nice background जो है aesthetic background देखने के लिए बीरता है जिसे आप लोगों को याद करने में काफी आसानी हो जाती है और वो भी सबकुछ flash cards के रूप में तो और ये जो flash cards आप लोगों ने बनाये हैं ये flash cards अपने friends यापी teachers और इन सभी के साथ में share कर सकते हैं तो I hope दोस्तों के आप लोगों को यहाँ पर बताए गए top 10 android apps for students जो है वो पसंद आये हैं अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आये हैं तो हमारी इस वीडियो को like कर दीजिएगा और इसी तरीके की और भी वीडियो को देखने के लिए हमारा इस कैसे करे टेक YouTube चन signing off, bye bye